हलो एवरिवन स्वागत है आप सभी का हमारी इस यूटुब चैनल टेक इंडिया वन में आज किस वीडियो में हम लोग जानेंगे ट्वीटर अकाउंट कैसे बनाते हैं गाइस आपको बता दू आज का जमाना मौडरन जवाना है और यहां हर कोई सोसल मेडिया अकाउंट अपना अपना बना के रखते हैं और वहां एक्टिब रहना पशंद करते हैं तो आज किस वीडियो के अंदर में आप सभी को बताऊंगा ट्वीटर अकाउंट कैसे बनाते ह तो आपको यह वीडियो पूरा ध्यान से देखना है और शीखना है एंड गाइस आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है चैनल पे नए हो तो आपको जो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन दिख रहा है इसके उपर क्लिक करके शाथ ही साथ बेल आइकन पर क्लिक करके आप हमारे इस यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आप सभी को बताते हैं सु फ्रेंट्स इसके लिए सबसे पहले आपको ट्वीटर अप्लिकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है उसके बाद आपको सिंपल इस अप्लिकेशन को ओपन करना है तो जैसे आप इस application को first time open करते हो तो आपके सामने कुछ इस तरह से options दिखाई देते हैं यहाँ पे दो options दिख रहा है country with google और नीचे यहाँ पे लिखाई create account और सबसे नीचे login का option दिख रहा है आप यहाँ पे already account बना रखे तो आप login पे click करके login कर सकते हैं फिलाल यहाँ पे हम लोग twitter का नए account बनाना सीखेंगे इसके लिए हम simply create account के उपर click करेंगे तो जैसे आप इसके उपर click करते हो अब आपके सामने कुछ इस तरह के पेज आते हैं और यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना नाम डालना है यहाँ पे आपको phone number या फिर email address add करना है उसके बाद यहाँ से आपको अपना date of birth select कर लेना है जैसा कि हम यहाँ पे यह सभी कुछ enter कर दिये यहाँ से हम date of birth को भी select कर लेते हैं और next पे हम click करते हैं तो जैसे आप इसके उपर click करोगे तो आप यहाँ पे कुछ इस तरह से लिखके आता है customize your experience आपको simply next के उपर click कर देना है तो हम जैसे इसके उपर click करेंगे तो आपने जो भी detail यहाँ पे आपने भरे है वो सभी यहाँ पे दिखाई देंगे तो एक बार फिर से आप इस सभी को check कर लिजे यहाँ पे हमने confirm कर लिया यह सभी कुछ सही है तो simply हम sign up बले बटन के उपर click करेंगे तो जैसे आप इसके उपर click करोगे तो आपका number verify होगा और उस number पे एक OTP आएगा इस app के तरप से simply हम ok के उपर click कर देते हैं यहाँ पे आपके पास जो code आया है वो यहाँ पे enter करना है और next पे click करना है तो यहाँ पे हमने code को enter कर दिया है simply next पे हम click करेंगे तो जैसे आप इसके उपर click करोगे तो अब आप से यहाँ पे एक password set करने के लिए कहा जाता है इस application के तरप से तो अब आपको यहाँ पे 8 अंक का कोई भी password अपने हिसाब से set कर लेना है तो यहाँ पे हम अपना password set कर लेते हैं और simply next पे click करते हैं तो यहाँ पे अब हमने password अपना set कर लिया simply यहाँ पे next पे click करेंगे तो जैसे आप इसके उपर क्लिक करोगे अब आप से यहाँ पे परफाइल पिक्सर अपलोड करने के लिए कहा जाता है आप चाहो तो इसे स्किप कर सकते हो और इस काम को आप बाद में भी कर सकते हो फिलाल हम यहाँ पे इसको भी अपलोड कर लेते हैं इसके लिए हम simply upload वाले बटन के उपर क्लिक करेंगे तो जैसे आप इसके उपर क्लिक करोगे तो आपकी सामने दो options दिखाए देंगे take a photo यानि कि अभी अगर आप कोई photo क्लिक करके यहाँ पे लगाना चाहते हो तो इसके उपर क्लिक किजिए या फिर आप अपने gallery से कोई photo सेलेक्ट करना चाहते हो तो उसके लिए आपको second वाले options के उपर क्लिक करना है तो यहाँ पे हमने अपने gallery से एक photo सेलेक्ट कर लिया simply यहाँ पे apply के उपर हम क्लिक कर देते हैं और finally यहाँ पे allow का button आ जाता है simply allow के उपर हम क्लिक करेंगे और आप कुछ इस तरह से देख सकते हो हमारा यह profile photo यहाँ पे set हो चुका है simply हम next वाले button के उपर क्लिक कर देते हैं जैसी हम इसके उपर क्लिक करते हैं तो अब आप से यहाँ पे कहा जाएगा अपना bio लिखने के लिए तो अगर आप अपने बारे में कुछ लिखना चाहते हैं यहाँ पे तो आप यहाँ पे लिख सकते हो यहाँ पर हमें जो लिखना था हमने लिख लिया simply next वाले बटन के उपर हम क्लिक करेंगे और अब आपके सामने दो options दिखाई देते हैं अगर आप चाहतो अपने account को अपने contact list से link करना तो आप उपर वाले option को select कर सकते हो या फिर दूसरे वाले option not now के उपर click कर देना है अब यहाँ से आप से पूछा जाता है आप कौन-कौन से language जानते हो या फिर आप बोलते हो तो यहाँ पर मैं English और Hindi को select कर लेता हूं और अब हम next वाले बटन के उपर click करेंगे तो अब आप से यहाँ पर कहा जाता है आप कौन-कौन से topic में interest रखते हैं तो उस हिसाब से आप य देख सकते हो सजेशन में कुछ पॉपलर्स राजनेता बरे-बरे एक्टर्स उनके profile हैंडल यहाँ पर दिख रहे है जिन्हें आप चाहो तो यहाँ से follow कर सकते हो फिलाल यहाँ पर यह काम हम बाद में करेंगे simply next को उपर हम click कर देते हैं और अब दोस्तों यहाँ पर most important और finally इतना करते ही guys आपका यहाँ पर Twitter account बनके तयार हो जाता है आप यहाँ पर get start वाले बटन पर click करके आप यहाँ से किसी को follow कर सकते हो या फिर search वाले बटन पर click करके आप यहाँ से किसी को search करके आप उन्हें follow कर सकते हो Twitter पे बहुत सारे लोग active होते है और यह application लोगों में काफी ज़्यादा दिलचस्पी रखता है तो अगर आप भी Twitter users हो तो आपको यह चीज़ बतानी के जुरूरत नहीं आप पहले से ही जानते होंगे I hope कि guys आप लोगों ने सीख लिया Twitter account कैसे बनाते है आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप हमें comment करके पूछ सकते है हम आपको reply करेंगे फिलाल इस वीडियो को like कर दीजिए चैनल पे नए हो तो subscribe कीजिए हम मिलते हैं आप से जल्दी किसी नए वीडियो के साथ तब तक लि गुट बाइ